मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जेल में हैं। मंगलवार को दिल्ली हाईकोर्ट ने गिरफ्तारी को चुनौती देने वाली उनकी याचिका खारिज कर दी थी। सीएम केजरीवाल कम से कम 15 अप्रैल तक तो जेल में ही रहेंगे। लेकिन केजरीवाल के जेल जाने के बाद दिल्ली में नया संकट खड़ा हो गया है। मंगलवार को ही उपराज्यपाल वीके सक्सेना ने गृह मंत्रालय को एक चिट्ठी लिखी है। इसमें उन्होंने आरोप लगाया है कि केजरीवाल के जेल जाने के बाद सरकार के कामकाज की चर्चा को लेकर बैठक बुलाई गई थी, जिसमें मंत्रियों ने हिस्सा नहीं लिया। चिट्ठी में उपराज्यपाल ने लिखा कि इस बैठक में न शामिल होने का जो कारण मंत्रियों ने बताया है, वो अस्पष्ट है। और ये दिल्ली के नागरिकों के जीवन को प्रभावित करने वाले मामलों के प्रति गंभीरता की कमी और असंवेदनशीलता को दिखाता है। एक हफ्ते में गृह मंत्रालय को ये एलजी ऑफिस से लिखी गई दूसरी चिट्ठी है। इससे पहले 4 अप्रैल को एलजी ऑफिस ने केंद्रीय गृह सचिव को एक और चिट्ठी लिखी थी, जिसमें दिल्ली सरकार पर अदालतों को गुमराह करने का आरोप लगाया गया था। इन सबके बीच अब दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लगने की संभावनाएँ और तेज हो गई हैं। मंगलवार को विधानसभा में आम आदमी पार्टी के विधायकों ने आरोप लगाया है कि केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद बीजेपी दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लागू करने की कोशिश कर रही है। न्यूज़ एजेंसी पीटीआई के मुताबिक विधायक मदन लाल ने दिल्ली में आपातकाल जैसी स्थिति पैदा हो गई है। उपराज्यपाल कह रहे हैं कि वो केजरीवाल को जेल से सरकार चलाने की अनुमति नहीं देंगे। उन्होंने ये भी कहा कि आम आदमी पार्टी को डराने के लिए दिल्ली में राष्ट्रपति शासन की अफवाह फैलाई जा रही है। उन्होंने ये भी दावा किया कि कोई भी कानून केजरीवाल को जेल से सरकार चलाने से नहीं रोक सकता। दिल्ली में इस वक्त जैसे हालात हैं, उससे राष्ट्रपति शासन लगने की संभावनाओं से इनकार भी नहीं किया जा सकता। दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लागू करना संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनतालीस अब के अंतर्गत आता है। अगर मंत्रिमंडल सरकार नहीं चला पा रहा है तो उपराज्यपाल राष्ट्रपति शासन की सिफारिश कर सकते हैं। अनुच्छेद दो सौ उनतालीस अब राष्ट्रपति को विधानसभा को निलंबित करने या पूरी तरह से भंग करने का अधिकार देता है। इसके अलावा राष्ट्रपति चाहें तो दिल्ली के सुचारू कामकाज के लिए कानून भी बना सकते हैं। अभी उपराज्यपाल वीके सक्सेना आरोप लगा रहे हैं कि बैठक बुलाने के बावजूद मंत्री इसमें शामिल नहीं हो रहे हैं। हालाँकि आम आदमी पार्टी की सरकार में मंत्री सौरभ भारद्वाज का दावा है कि एलजी के पास बैठक बुलाने का अधिकार नहीं है। केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद एलजी सक्सेना ने एक कार्यक्रम में कहा था, मैं दिल्ली के लोगों को आश्वस्त करना चाहता हूँ कि जेल से सरकार नहीं चलेगी। उनके इस बयान को राष्ट्रपति शासन लागू करने के संकेत के तौर पर देखा गया।
जानकारों का मानना है कि जेल में रहने के बाद भी केजरीवाल अगर मुख्यमंत्री बने रहते हैं तो दिल्ली में आगे क्या होगा, ये सब कुछ उपराज्यपाल पर निर्भर करता है। अगर उपराज्यपाल को लगता है कि मुख्यमंत्री के जेल में रहने के कारण सरकारी कामकाज प्रभावित हो रहा है तो वो अनुच्छेद दो सौ उनतालीस अब के तहत राष्ट्रपति शासन की सिफारिश कर सकते हैं। अगर उपराज्यपाल दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लागू करने की सिफारिश करते हैं तो आम आदमी पार्टी के पास अदालत में जाने का विकल्प खुला है। उसके दो कारण हैं। पहला ये कि जेल जाने के बावजूद केजरीवाल पर इस्तीफा देने के लिए कानूनी दबाव नहीं है। दूसरा कारण है कि दिल्ली विधानसभा में आम आदमी पार्टी की सरकार बहुमत में है। इसके बाद भी अगर राष्ट्रपति शासन लागू होता है तो इसे उन्नीस सौ चौरानवे के एसआर बोम्मई मामले में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आधार पर चुनौती दी जा सकती है। उस फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने साफ किया था कि कोई सरकार बहुमत में है या नहीं, इसका फैसला सदन में ही हो सकता है। एसआर बोम्मई कर्नाटक के मुख्यमंत्री थे और उन्नीस सौ नवासी में तत्कालीन राज्यपाल पी वेंकट सुब्बैया ने ये कहते हुए उनकी सरकार को बर्खास्त कर दिया था कि बोम्मई सरकार बहुमत खो चुकी है। इसके बाद उन्होंने राष्ट्रपति शासन लगाने की सिफारिश कर दी थी। बोम्मई ने इसे पहले हाई कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी। इसी साल जनवरी में झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को कथित जमीन घोटाले में ईडी ने गिरफ्तार किया था। गिरफ्तारी से पहले सोरेन ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था। उनके बाद चंपई सोरेन को नया मुख्यमंत्री चुन लिया गया। सोरेन के इस्तीफा देने से राज्य में संभावित संवैधानिक संकट खड़ा नहीं हो सका। ऐसा करके उन्होंने राष्ट्रपति शासन की संभावना को टाल दिया था। ऐसा ही कुछ अरविंद केजरीवाल भी कर सकते हैं। अगर केजरीवाल इस्तीफा दे देते हैं और उनकी जगह कोई और मुख्यमंत्री बनता है तो दिल्ली में भी राष्ट्रपति। इसके अलावा एक दूसरा विकल्प भी है, लेकिन वो आम आदमी पार्टी के लिए शायद सही न हो। उपराज्यपाल चाहें तो जब तक केजरीवाल की जगह कोई और मुख्यमंत्री नहीं बनता, तब तक के लिए ही राष्ट्रपति शासन की सिफारिश कर सकते हैं। जैसे ही कोई दूसरा मुख्यमंत्री बनता है, वैसे ही राष्ट्रपति शासन को हटाया जा सकता है। ऐसा करके आम आदमी पार्टी की सरकार पूरी तरह से बर्खास्त होने से बच जाएगी।